Hey everyone, my name is Parth, welcome back to my YouTube channel. बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में आज हमें बात करनी है। It's almost August, unit test is around the corner. उसके बाद सेमेस्टर आ जाएगा, सेमेस्टर के बाद तुम्हारी दिवाली वैकेशन आ जाएगी, उसके बाद प्रीलिम शुरू हो जाएंगे एंड फिर तो बस ज़िंदगी खत्म हो जाएगी। I hope आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही है, काफ़ी सारे चैप्टर्स आपके प्रिपेयर हो गए होंगे, नहीं हुए होंगे तो भी कोई बात नहीं, अंदर की बातें आपको आज मुझे बतानी है। कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छी अच्छी स्ट्रैटेजी आपको यहाँ पर बताऊंगा। We are going to talk about the science strategy. The science strategy मतलब एक ऐसी स्ट्रैटेजी जिसको पढ़ने के बाद कहीं और मुंह मारने की जरूरत नहीं है। आपको जो कुछ भी चाहिए साइंस के लिए वो सब कुछ आज के वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, the science strategy for SSC class 10। Video में जिस भी चीज़ों की बात करूंगा हर चीज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड Telegram channel के ऊपर भी अपडेट हो जाएगा। Telegram channel की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। एंड वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, जन्म सिद्ध हद हक है मेरा मांगने का। तो शुरू करते हैं। हमारे एक कहानी की शुरुआत होती है with paper pattern. Paper pattern मतलब क्या, आपका पेपर किस तरह आता है, किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम यहां पर बात कर रहे हैं साइंस 1 की। For example we will talk about science 1 first. शुरुआत होती है with question 1A, write the correct alternative, multiple choice question. एक क्वेश्चन होगा, चार ऑप्शन होंगे, करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। पता है 5 मार्क का आता है, 5 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। फिर आता है question 1B, that is answer the following. यहां पर भी ऑब्जेक्टिव्स पूछे जाते हैं, ट्रू और फॉल्स होगा, मैच द फॉलोइंग होगा, कोरिलेशन होगा, ऑडमैन आउट होगा, नेम द फॉलोइंग होगा, गिव इक्वेशन होगा। ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये भी 5 मार्क के आते हैं, 5 क्वेश्चन होते हैं। पता है सर ऑब्जेक्टिव्स में हमारे पास कोई डिस्काउंट नहीं है। We have to prepare objectives of all chapter. जितने भी चैप्टर, 20 चैप्टर है साइंस के, हर चैप्टर का ऑब्जेक्टिव हमें पढ़ना है। कहां से पढ़ना है? आपके पास गाइड्स होगी, आपके पास नोट होगी, नोट्स होंगे, गाइड होगी, जो भी होगा, टेक्स्ट बुक रीड कर लो। But we have to prepare objectives for all chapters. And ये जो 10 मार्क है वो हम बिल्कुल भी गवा नहीं सकते। We want this 10 marks, ठीक है। फिर मजा कहां से आने लगता है पता है? क्वेश्चन 2A, give reasons, यहां से फील आने लगेगा। सुनो मेरी बात, कितने लिखने हैं? 2 लिखने हैं, एनी 2। कितने ऑप्शन होते हैं? 3 ऑप्शन होते हैं। अब बात ऐसी है ना, अगर साइंस 1 की बात करूं, 3 ऑप्शन में से एक ऑप्शन फिजिक्स का होता है कंपलसरीली और एक ऑप्शन केमिस्ट्री का होता है। तीसरा ऑप्शन या तो फिजिक्स या तो केमिस्ट्री, आइदर वे किसी में से भी पूछा जा सकता है, ठीक है, बराबर है। फिर क्वेश्चन 2B, यहां पर मुझे कितने लिखने हैं? एनी 3 लिखने हैं। कितने ऑप्शन होते हैं? 5 ऑप्शन होते हैं। अब 5 में से कंपलसरी 2 ऑप्शन फिजिक्स के आते हैं और 2 ऑप्शन केमिस्ट्री के आते हैं। बचा हुआ एक ऑप्शन या तो फिजिक्स या तो केमिस्ट्री का हो सकता है। And this goes for science 2 as well. मतलब अगर 5 ऑप्शन की बात कर रहा हूं तो 5 में से 2 ऑप्शन होंगे बायोलॉजी के और 2 ऑप्शन होंगे ईवीएस के। अगर आपको नहीं पता सर बायोलॉजी कौन सा है, ईवीएस कौन सा है, don't worry, we will talk about that. कौन सा फिजिक्स है, कौन सा केमिस्ट्री है, नहीं पता, बताऊंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है।
ठीक है, फिर आगे चलते हैं। Question number three, any five, answer the following any five. कितने ऑप्शन होते हैं? आठ ऑप्शन होते हैं। इसमें से कंपलसरी चार ऑप्शन फिजिक्स के आते हैं और चार ऑप्शन केमिस्ट्री के आते हैं। अब ठीक है, last question, question number four, any one, दो ऑप्शन होते हैं, एक ऑप्शन के फिजिक्स का होता है कंपलसरी, एक एक ऑप्शन केमिस्ट्री का होता है कंपलसरी। ठीक है, और ये पांच मार्क का क्वेश्चन रहेगा आपका लास्ट क्वेश्चन। पैटर्न समझ में आ गया, ज्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, it is not rocket science. I hope समझ में आ गया है। अब थोड़ा हिसाब लगाते हैं, आ जाओ। अगर मैंने सिर्फ केमिस्ट्री पढ़ी है, ठीक है, मेरे पास टाइम नहीं था, पूरा साल मैंने बर्बाद किया है, लफंगागिरी किया है, मेरी पढ़ाई नहीं हुई है, मैंने सिर्फ केमिस्ट्री प्रिपेयर किया है एंड पेपर में I am going to attempt only chemistry. ठीक है, ऐसे बोल नहीं रहा हूं कि केमिस्ट्री लिखना, सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूं कि अगर मैंने सिर्फ केमिस्ट्री लिखा तो क्या होगा। ऑब्जेक्टिव्स मैंने सारे किए हैं, पहले ही आपको बोला ऑब्जेक्टिव्स हर एक चैप्टर का पढ़ के जाना है। दस मार्क मुझे मिल गए, फिजिक्स के भी ऑब्जेक्टिव मैं लिख रहा हूं। ठीक है, question two A, any two में से मैंने सिर्फ एक लिखा, सिर्फ केमिस्ट्री अटेम्प्ट किया तो मेरे को कितना मार्क मिलेगा? दो मार्क मिलेगा। ठीक है, question two B, any three में से मैंने दो लिखा, दो केमिस्ट्री का लिखा, बराबर है, तो मेरे को चार मार्क मिले, टू टू जा फोर। क्वेश्चन थ्री एनी फाइव, इसमें से मैंने चार केमिस्ट्री के लिखे, तीन मार्क का एक क्वेश्चन होता है, थ्री फोर जा ट्वेल्व मार्क्स मेरे को मिल गए। And question number four, last question, मैंने सिर्फ एक एक ही अटेम्प्ट करना है, वो मैंने केमिस्ट्री का लिखा तो मेरे को पांच मार्क मिल गए। अब देखो हमने ऑब्जेक्टिव छोड़ के बाकी सब कुछ सिर्फ केमिस्ट्री अटेम्प्ट किया हुआ है, कितने मार्क मिलेंगे? टोटल लगाएंगे, I will get thirty three marks. ऐसे कैसे? हाँ ऐसे ऐसे। एंड सिर्फ अगर मैं फिजिक्स भी अटेम्प्ट करूं ऑब्जेक्टिव छोड़ के तो भी मुझे थर्टी थ्री मार्क मिलेंगे। मतलब देख रहे हो फिजिक्स और केमिस्ट्री का वेटेज ऑलमोस्ट इक्वल दिया हुआ है वो लोग ने पेपर के अंदर। मतलब मान लेते हैं पूरा फिजिक्स अगर आपने छोड़ दिया तो भी आप थर्टी थ्री मार्क्स ला सकते हो, पूरा केमिस्ट्री आपने छोड़ दिया सिर्फ फिजिक्स करके गए तो भी आप थर्टी थ्री मार्क ला सकते हो। अब मैं यहां पर ये नहीं बोल रहा हूं कि हमें सिर्फ फिजिक्स पढ़ना है या सिर्फ केमिस्ट्री पढ़ना है, बट हमें थोड़ा दिमाग लगा के पढ़ाई करनी है। एक आधा कोई चैप्टर अगर मुझे नहीं जमा, नहीं समझ में आ रहा है, नहीं जम रहा है, फिजिक्स का हो या केमिस्ट्री का, वो मैं छोड़ सकता हूं। ठीक है, एक्चुअली मैं ये स्ट्रैटेजी मैं लास्ट में देता हूं, एक महीने पहले, बिल्कुल पढ़ाई नहीं हो, हुई होगी, ऐसे टाइम पे ये स्ट्रैटेजी देने दी जाती है, लेकिन इस साल पहले से ही बता के रख रहा हूं सो that हम अभी से हमारी पढ़ाई प्लान करके करें। ठीक है, we need to know this, अंदर की बात है, अभी से बता देता हूं। ठीक है, चलो फिर आपने पूछा सर फिजिक्स कौन सा है, केमिस्ट्री कौन सा है, पता नहीं है। देखो भाई, gravitation, effects of electric current, heat, refraction, lenses, space mission, ये छह चैप्टर हो गए तुम्हारे फिजिक्स के। बचे कौन से? Periodic classification, chemical reaction, metallurgy, carbon compound, ये हो गए मेरे केमिस्ट्री के। केमिस्ट्री के चार ही चैप्टर हैं, फिजिक्स के छह चैप्टर हैं, लेकिन केमिस्ट्री के चैप्टर बड़े बड़े हैं। मेटलर्जी बहुत बड़ा हुआ है, बड़ा चैप्टर है, कार्बन कंपाउंड बहुत बड़ा चैप्टर है। ठीक है, फिजिक्स और केमिस्ट्री। एंड फिर मैंने बात करी है साइंस टू की। तो यहाँ पर बायोलॉजी में कौन से चैप्टर आते हैं देखो, heredity evolution, L P one, life process one, life process two, animal classification, intro to microbio, cell biology, ये होगा बायोलॉजी के चैप्टर। एंड बचे कौन से? Environmental management, towards green energy, social health and disaster management, ये हो गए मेरे ईवीएस के चैप्टर। ठीक है, अगर मैं सिर्फ ईवीएस करके जाऊंगा, हाँ मैं 33 मार्क्स ला सकता हूं। सिर्फ बायोलॉजी करके जाऊंगा, हाँ मैं 33 मार्क्स ला सकता हूं। लेकिन यहां पर थोड़ा सा ट्विस्ट है, बायोलॉजी में साइंस टू में थोड़ा सा ट्विस्ट है, ध्यान से सुनना। इंट्रोडक्शन टू माइक्रोबायोलॉजी में पेज 82 के आगे, मतलब कहां से पता है, माइक्रोब्स एंड फ्यूल्स दिख रहा है यहां पे, थोड़ा वहां जाएंगे हम, थोड़ा अंदर घुस जाएंगे तो आपको माइक्रोब्स एंड फ्यूल्स पैराग्राफ दिख रहा है, उसके आगे जितना भी है ना वो ईवीएस में आता है। From introduction to microbiology, microbes and fuels के आगे ईवीएस है। And cell biology and biotechnology में भी पेज 96 देख रहे हो, ग्रीन रिवॉल्यूशन लिखा हुआ है। ग्रीन रिवॉल्यूशन के आगे जो कुछ है वो सब भी ईवीएस है। हर एक चैप्टर का एक वेटेज होता है ना कि ग्रेविटेशन चार मार्क के लिए पूछा जाता है, लाइफ प्रोसेस वन पांच मार्क के लिए पूछा जाता है, हेरिडिटी में से तीन मार्क का आता है। ऐसा वेटेज हमें हमारे स्कूल वाले, क्लास वाले या फिर नवनीत का जो गाइड होता है उसमें भी वेटेज दिया होता है, लेकिन वो फिक्स्ड वेटेज होता है ना, ऐसा नहीं है। हर साल वेटेज थोड़ा थोड़ा चेंज होता है। मतलब किसी साल में ग्रेविटेशन पांच मार्क के लिए पूछा गया था, किसी साल में सात मार्क के लिए पूछा गया था, किसी साल में तीन मार्क के लिए पूछा गया था। तो जो वेटेज है ना वो कांस्टेंट नहीं है, वो थोड़ा थोड़ा चेंज होते रहता है। तो यहाँ पर we are going to talk about the true weightage of science one chapters and science two chapters. देखो अब तक कितने बोर्ड के पेपर हुए हैं। मार्च 2019 आपका जो सिलेबस आप अभी पढ़ते हो वो 2018 में अपडेट हुआ है एंड उसका पहला एग्जाम 2019 मार्च में हुआ था, राइट। मार्च 2019, then जुलाई 2019, जुलाई का पेपर इज फॉर रिपीटर्स जो पास नहीं हो पाए, ठीक है। मार्च 2020, जुलाई 2020, सितंबर 21। देखो मार्च में 2021 में कोविड चल रहा था, मार्च में एग्जाम नहीं हुई थी, तो सिर्फ रिपीटर्स के लिए सितंबर में पेपर लिया गया था। एंड मार्च 2022 अभी का पेपर, इतने बोर्ड के पेपर अब तक हुए हैं, राइट। ग्रेविटेशन का वेटेज हर बार कांस्टेंट नहीं था। 2019 में 6 मार्क, फिर 5 मार्क, 5 मार्क, 6 मार्क, 4 मार्क, 5 मार्क, तो एज you can see वो थोड़ा थोड़ा फ्लक्चुएट होता है। तो अगर टोटल मारे तो अब तक ग्रेविटेशन में से कितने मार्क का पूछा गया है, 31 मार्क्स का। तो उस तरह से हम हर एक चैप्टर का एक टोटल वेटेज निकालेंगे, अब तक कितने मार्क के लिए पूछा गया है। तो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन अगर आप देखो उसका वेटेज बहुत ज्यादा है, पहली बात 9-9 मार्क के लिए भी पूछा गया है उसमें से, एंड अब तक का टोटल वेटेज है 43। अब थोड़ा मैं गायब हो जाता हूं so that you can see this chart very clearly, ठीक है।
तो ये हो गए मेरे सारे true weightages for each chapter. अब मेरे को यहाँ पे से उन चैप्टर्स को देखना है जिनका वेटेज मैक्सिमम है। तो सबसे पहले टॉप पे आता है मेरा पीरियोडिक क्लासिफिकेशन जो 43 मार्क्स के लिए पूछा गया है। फिर आता है कार्बन कंपाउंड्स जो 42 मार्क्स के लिए पूछा गया है। Then we have effects of electric current at the third position for 39 marks. And अब थोड़ा सा टाई हो जाता है between chemical reactions, refraction and lenses जो 36 मार्क्स के लिए पूछे गए हैं। तो अगर मैं सॉरी मेरे टॉप 6 चैप्टर्स की बात करूं तो those are periodic classification, carbon compounds, effects of electric current, refraction, lenses and chemical reactions. इनमें से 3 चैप्टर हमारे केमिस्ट्री के। तो बात ऐसी है ना कि केमिस्ट्री हमें करके ही जाना है। फिजिक्स का एक आधा चैप्टर अगर आपको डिफिकल्ट जाता है, टफ जाता है, ग्रेविटेशन ना बहुत बहुत लोगों को टफ जाता है, लेकिन ग्रेविटेशन में ना सिर्फ न्यूमेरिकल आता है, 2 मार्क का, 3 मार्क का कंपलसरीली न्यूमेरिकल पूछा जाता है, उसमें से बड़े-बड़े क्वेश्चन नहीं आते। अगर गलती से पूछा तो केपलर्स लॉ पूछते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। We are not talking about important questions right now. I just want to tell you the top 6 chapters, मतलब इतने तो करने ही हैं, इनको तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है अकॉर्डिंग टू द वेटेज जो अब तक पूछा गया है। मन घड़क बातें कर रहा हूं क्या मैं? नहीं, एविडेंस है, स्टैटिस्टिकली एनालाइज किया हुआ है हर चैप्टर में से कितना कितना पूछा जाता है। तो these are my top 6 chapters for science 1, ठीक है। चलो फिर I want to talk about the numericals, थोड़ा सा गायब हो जाऊं। चलो अभी न्यूमेरिकल्स की बात करते हैं। ग्रेविटेशन में से 2 मार्क का, 3 मार्क का पूछा गया है, जुलाई में 3 मार्क का पूछा गया है, मार्च 2020 में नहीं पूछा था, जुलाई 2020 में 2 मार्क एंड 3 मार्क, फिर सितंबर में 2 मार्क का न्यूमेरिकल एंड इस साल के पेपर में भी 2 मार्क का न्यूमेरिकल। तो अगर आप देखो कंसिस्टेंटली हर साल ग्रेविटेशन में से न्यूमेरिकल तो पूछा ही जाता है। तो अब तक 17 मार्क के न्यूमेरिकल्स पूछे गए हैं फ्रॉम ग्रेविटेशन। उसी तरह से अगर हम बाकी चैप्टर्स देखें तो बहुत कम वेटेज है न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से for the rest of the chapters. And आप इस चार्ट को अच्छे से एनालाइज कर सकते हो, ठीक है, कि कौन से चैप्टर में से न्यूमेरिकल पूछे गए हैं, कहाँ से नहीं पूछे जाते हैं, वो आप अच्छे से देखो। लेकिन maximum weightage for numericals is gravitation, मतलब ग्रेविटेशन के न्यूमेरिकल्स हमें बिल्कुल भी छोड़ने नहीं है, we have to do those compulsorily, ठीक है। भले उसमें जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं थोड़े डिफिकल्ट हैं, बट सारे के सारे करके जाना। If you want important questions and important numericals के ऊपर सेपरेटली वीडियो बना सकते हैं, ठीक है। Then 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 talking about science 2 का ट्रू वेटेज, आइए देखते हैं। एक एक नहीं बताऊंगा, सीधा आते हैं पॉइंट पे। चलो फिर से गायब हो जाता हूँ, बड़ा गायब होना पड़ता है यहाँ पे, ठीक है। तो सब चैप्टर का ट्रू वेटेज, टोटल वेटेज मैंने यहाँ पे कैलकुलेट कर रखा है। तो नंबर 1 पोजीशन पे आता है मेरा environmental management, 41 marks, surprising right, EVS का चैप्टर है यार। बायोलॉजी में हम इतना रटते रहते हैं, हेरिडिटी में लमार्किज्म पढ़ रहे हैं, डार्विनिज्म पढ़ रहे हैं, ह्यूमन इवोल्यूशन पढ़ रहे हैं, नहीं पूछते।
एनवायरमेंटल मैनेजमेंट में से 41 मार्क्स का पूछा गया है। देन लाइफ प्रोसेस 2 में से भी बहुत बार पूछा गया है, 40 मार्क्स का वेटेज रहा है उसका। Then you have animal classification with again 40 marks and tie हो जाता है between towards green energy, microbiology for 35 marks and cell biology for 35 marks. ठीक है, तो ये मेरे टॉप 6 चैप्टर कहाँ हैं, आ जाओ। These are my top 6 chapters: environmental management, life process 2, animal classification, towards green energy, cell biology, microbiology. इसमें से environmental management and green energy again EVS के हैं। सेल बायोलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी में से भी ईवीएस का पोर्शन पूछा जाता है। तो मुद्दे की बात क्या है कि ईवीएस के चैप्टर्स हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं। सोशल हेल्थ में से भी काफी कुछ पूछा जाता है। अगर आप थोड़ा पीछे जाओगे तो सोशल हेल्थ का वेटेज यहाँ पे दिख रहा है 33 मार्क्स का रहा है। ठीक है, ज्यादा दूर नहीं है। डिजास्टर में से कम पूछा है 27 मार्क्स का, बट सोशल में से फिर भी 33 मार्क्स का पूछा है। तो social health could be easily included in this list. तो बोलने का मुद्दा यह है कि ईवीएस तो पढ़ के ही जाना है, 4 ही चैप्टर हैं और बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। एंड साइंस 1 में केमिस्ट्री भी पूरा पढ़ के ही जाना है, बिकॉज वहां के 3 केमिस्ट्री के चैप्टर मेरे टॉप 6 चैप्टर्स में आ रहे हैं। ठीक है, lot of information to talk about, but these are the chapters we have to prepare. बहुत बच्चे पूछते हैं डिजास्टर छोड़ दूं क्या, सोशल छोड़ दूं क्या, फालतू चैप्टर है। मत छोड़ो भाई, पढ़ के जाओ, वेटेज बहुत ज्यादा है। ठीक है, पॉइंट समझ में आ रहा है सब बोलने का। Let's talk about diagrams. Diagram based question के बारे में हमें बहुत दिक्कत होती है, कौन से डायग्राम ड्रॉ करके प्रैक्टिस करने हैं, कौन से डायग्राम सिर्फ हमें चित्र देख के जाना है, उसके लेबल्स देख के जाने हैं। तो we need to talk about that. Let's talk about diagrams. हर एक डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन के बारे में हम बात नहीं कर सकते, तो मैंने क्या किया, सारे डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन को कंपाइल करके एक पीडीएफ बना दिया है। उसमें भी बोर्ड क्वेश्चन पेपर के हिसाब से मैंने कंपाइलेशन किया हुआ है। तो as you can see, March 2000, थोड़ा इसको छोटा कर देते हैं, मार्च 2019 का पेपर है, then there is March July 2019 का पेपर, मार्च 2020 का पेपर। तो अब तक जितने भी बोर्ड के पेपर हुए हैं उसमें जितने भी डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे मैंने यहाँ पे इंक्लूड किए हैं। अच्छा, हर चीज़ का डायग्राम ड्रॉ करना है क्या? नहीं, डायग्राम दिया होता है, या तो उसको लेबल करना है, या तो उसको आइडेंटिफाई करना है, उसके बारे में लिखना है, उसके प्रोसेस एक्सप्लेन करनी है, या तो उस डायग्राम के नीचे 3 क्वेश्चन पूछे हैं, उन क्वेश्चन के हमें आंसर्स लिखने हैं वन वन सेंटेंस में। ऐसे छोटे छोटे एक्टिविटी बेस्ड सिंपल टाइप के डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आते हैं एंड बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। अगर आप गो, गो थ्रू करोगे ना तो every year you will find certain set of questions जो रिपीट होते रहते हैं। ठीक है, तो पीडीएफ भले बहुत बड़ा दिखेगा, 44 पेजेस का पीडीएफ दिखेगा, लेकिन उसमें रिपीटिशन है, बहुत सारे क्वेश्चन घड़ी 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 सेम सेम आ रहे हैं।
तो जस्ट गो थ्रू, एक बार गो थ्रू करोगे तो आपको एग्जैक्टली आइडिया आ जाएगा कि कौन से टाइप के डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन हमें प्रिपेयर करने हैं। अच्छा, थोड़ा और नीचे चलेंगे तो सब कुछ इंक्लूड किया हुआ है इसमें। बोर्ड के सैंपल पेपर्स भी आए थे 2019 में, बोर्ड ने सैंपल पेपर रिलीज किए थे, उसमें से भी मैंने सारे क्वेश्चन निकाल के रखे हैं। फिर बोर्ड का जो क्वेश्चन बैंक रिलीज हुआ था 2021 में, उस क्वेश्चन बैंक में से भी जितने डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है वो सारे भी यहाँ पे निकाल के रखे हुए हैं। And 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 very important diagrams which are, इसको थोड़ा बड़ा करते हैं, diagrams which are usually asked for drawing, कौन से डायग्राम ड्रॉ करने के लिए पूछे जाते हैं, देख लो भाई। Magnetic effect of electric current का ओवरस्टेड वाला एक्सपेरिमेंट है, वो ड्रॉ करने के लिए पूछा गया था एक बार। डीसी मोटर पूछी जाती है, इलेक्ट्रिक जनरेटर पूछा जाता है, तो ये हमें करके जाने हैं, इसकी प्रैक्टिस हमें करनी है। होप्स अपैरेटस एक बार पूछा गया है। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट आप गो थ्रू कर लोगे ना, पूरा क्यों पढ़ते बैठूं मैं, देख लेना एक बार कौन से कौन से क्वेश्चन, कौन से कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं ड्रॉ करने के लिए। एंड बस उसी तरह से साइंस टू के भी सारे बोर्ड के क्वेश्चन पेपर, सारे sample paper, question bank and सब कुछ है यहाँ पर। Just go through the PDF. इस पीडीएफ की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। आगे चलते हैं। तो अब बारी आती है टाइम टेबल की। टाइम टेबल कैसे बनाना है, कितने घंटे पढ़ाई करनी है, कौन से कौन से सब्जेक्ट एक साथ करने हैं। सबसे पहले I want to talk about science. अब देखो भाई, अगस्त से दिसंबर तक का समय हमारे पास है। आइडियली दिसंबर में मेरा सिलेबस खत्म हो जाना चाहिए, एटलीस्ट एक बार दो बार रिवीजन करके, रिवीजन नहीं भी होगा चलेगा, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा रिवाइज करते रहो, लेकिन दिसंबर तक I should be able to complete the syllabus. ऐसा नहीं है कि कुछ छूट गया है, सब कुछ पढ़ के हो जाना चाहिए बाय दिसंबर। तो मेरे पास कितना टाइम है? मेरे पास है पांच महीने, ठीक है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, फाइव मंथ्स। एंड कितने चैप्टर है मेरे पास? ट्वेंटी चैप्टर्स हैं। साइंस वन के दस चैप्टर, साइंस टू के टेन चैप्टर्स। तो अगर मैं हिसाब लगाऊं ट्वेंटी डिवाइडेड बाय फाइव, तो मेरे को फोर चैप्टर पर मंथ का एवरेज यहां पर निकल रहा है, ठीक है। फाइव वन जा फाइव फोर जा ट्वेंटी, चार चैप्टर एक महीने में करने, which is equivalent to one chapter per week. हर हफ्ते एक चैप्टर मेरा कंप्लीट होना चाहिए, नॉट वेरी डिफिकल्ट। छोटे छोटे चैप्टर भी होते हैं, बड़े बड़े चैप्टर भी होते हैं। एक हफ्ते में एक चैप्टर करना बहुत मुश्किल काम नहीं है। We should be able to do this, बराबर है। अच्छा, विथ टू रिविजन्स। अच्छा, रिवीजन के ऊपर मैंने एक अलग से बहुत ही एक्सक्लूसिव और फैंटास्टिक वीडियो बना के रखा है। किसी चीज को हम पहली बार पढ़ते हैं तो कैसे पढ़ना है, एंड फिर उसको कितनी बार रिवाइज करने के बाद वो तुम्हारे दिमाग में फिट हो जाएगा। बिकॉज बहुत बच्चे बोलते हैं सर पढ़ा था पढ़ा था फिर भी एग्जाम में लिख नहीं पाते हैं, याद नहीं आता है, भूल जाते हैं, दो दो बार पढ़े, तीन तीन बार पढ़ते हैं, पांच बार पढ़ते हैं, फिर भी याद नहीं रहता। आपका रिविजन करने का तरीका गलत हो सकता है, तो रिविजन करने का करेक्ट स्ट्रैटेजी, करेक्ट तरीका क्या है, वो मैंने उस वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, साइंटिफिकली एक्सप्लेन किया है, एंड आपको मैंने अलग अलग पॉइंटर्स दिए हैं कि किस तरह रिवाइज रिवाइज करना चाहिए।
तो एक चैप्टर मैं एक हफ्ते में कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा with two revisions of that same chapter, ठीक है, बराबर है। अच्छा, तो बाकी सब्जेक्ट्स को कैसे टाइम दें, सुनो मेरी बात। अब ये टाइम टेबल एक आइडियल टाइम टेबल है, हर बच्चा फॉलो कर सकता है क्या नहीं? हर बच्चे का अपना शेड्यूल अलग है, उसकी स्कूल का टाइम अलग है, क्लास का टाइम अलग है, उठने का टाइम, सोने का टाइम, खाने का टाइम, सब अलग है। आप सबका टाइम टेबल अलग होने वाला है। ये मैं सिर्फ एक स्केलेटन बना के दे रहा हूं जिसको आप फॉलो कर सकते हो एंड इसको मॉडिफाई करके आप अपने हिसाब से अपना टाइम टेबल बनाओ, ठीक है। आइडियली क्या होना चाहिए, एक दिन में दो सब्जेक्ट मेरे होने चाहिए। मंडे को मैंने साइंस किया और मैथ्स किया, ठीक है। अच्छा, आज के टाइम में अगस्त आ रहा है, अगस्त में अगर आप पढ़ रहे हो तो एटलीस्ट एक दिन में दो, दो से ढाई घंटे की सेल्फ स्टडी होनी चाहिए मिनिमम, ठीक है। सेल्फ स्टडी मतलब क्या, हम कुछ नया पढ़ रहे हैं या फिर हम रिवाइज कर रहे हैं या फिर हम लिख कर प्रैक्टिस कर रहे हैं, अपार्ट फ्रॉम होमवर्क। होमवर्क अलग है, क्लास का होमवर्क होगा, तुम्हारे स्कूल का होमवर्क होगा, बुक कंप्लीशन होगा, वो अलग। उसके अलावा एटलीस्ट दो घंटे की सेल्फ स्टडी हमारी होनी चाहिए आज के टाइम पे। उसमें से एक घंटा साइंस हो सकता है, एक घंटा मैथ्स हो सकता है, ठीक है। This is what I use to do back in the day, my time, मेरे ज़माने में। अभी भी आप ये फॉलो करो। फिर जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आएगी you have to increase that time. तीन घंटे करना है, चार घंटे करना है, पाँच घंटे करना है, अकॉर्डिंग टू you, आपकी जितनी कैपेसिटी है, ठीक है। आज के टाइम पे दो से ढाई घंटा इज इनफ। देन ट्यूसडे को मैं सोशल साइंस कर रहा हूँ, मैथ्स कर रहा हूँ, लैंग्वेज कर रहा हूँ। लैंग्वेज में क्या होगा, ग्रामर होगा, राइटिंग स्किल्स होगी, परिच्छेद पढ़ेंगे, कॉम्प्रिहेंशन वगैरह जो होता है अपने हिसाब से करो। लैंग्वेज आपको पता है, मैं लैंग्वेज के बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं दूंगा because I am not a language teacher, ठीक है। फिर वेडनेसडे को साइंस और मैथ्स ले रहे हैं। फिर थर्सडे को, मतलब आप समझ रहे हो ना, alternately science maths, S S maths, science maths, S S maths. And फिर संडे को मैंने क्या रखा हुआ है, रिवीजन करने के लिए रखा है। बैकलॉग अगर मेरा कोई चैप्टर रह गया, जो मेरी प्लानिंग थी वो पूरी नहीं हो पाई है, तो वो मैं संडे को करूंगा, और अगर कोई टेस्ट लिखनी है तो वो भी हम संडे को करेंगे। तो this should my should be my ideal time table, लेकिन you have to modify it according to your needs. And फिर लास्ट में कोई भी चैप्टर मुझे पूरा आ गया ऐसा आप कब बोल सकते हो, ठीक है। आपको मैंने एक चेकलिस्ट दिया है यहाँ पे, ये आपकी एक प्रोग्रेस रिपोर्ट रहेगी, प्रोग्रेस चार्ट बोलेंगे इसको हम। अगर मैं ग्रेविटेशन पढ़ने बैठा हूं तो मैंने चलो वीडियो लेक्चर देख लिए, अगर मुझे नहीं समझ में आया था तो मैंने वीडियो लेक्चर देखे, आता है तो वीडियो लेक्चर मत देखो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मुझे व्यूज चाहिए तो मेरे को पैसा मिलेगा, नहीं, we are not talking about that, ठीक है। नहीं समझ में आया तो वीडियो देखो, समझ में आया तो मत देखो, ठीक है। बट अगर देखा है तो टिक कर दो। वीडियो देखते देखते we are going to read the text book. अगर I am explaining a topic, एक टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं तो वो टॉपिक पढ़ाते पढ़ाते आप अपनी टेक्स्ट बुक खुली रखना और रीड करते जाना, ठीक है। वो पैराग्राफ रीड करते जाओ, टेक्स्ट बुक भी रीडिंग हो गई हमारी, ठीक है। एंड टेक्स्ट बुक के बीच में जो इन टेक्स्ट क्वेश्चंस होते हैं, can you recall, can you tell, use your brain power, फलाना ढिमका, वो भी हमें पढ़ते जाना है, उसको भी हमें प्रिपेयर करना है। लास्ट ईयर रिड्यूस हो गए थे, इस साल रिड्यूस्ड नहीं है, पढ़ने हैं, उसमें से भी पूछा जाता है।
वीडियो लेक्चर देखे टिक, टेक्स्ट बुक पढ़ा टिक, इंटेक्स्ट किया टिक। फिर मैं एक्सरसाइज क्वेश्चन करूंगा, कर लेना, हमारे पास अभी टाइम है, we want to prepare everything. Exercise question कर लेंगे टिक। फिर आता है क्वेश्चन बैंक, क्यूबी मतलब क्वेश्चन बैंक एंड पीवाईक्यू मतलब previous year question paper. QB and PYQ ये मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल है, वेबसाइट की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। एंड एक और सरप्राइज है जिसके बारे में बात करूंगा मैं, क्वेश्चन बैंक से भी मैं प्रिपेयर करूंगा एंड पीवाईक्यू से भी मैं प्रिपेयर करूंगा, एंड तब जाके मैं बोल सकता हूं कि ये चैप्टर मेरा कंप्लीटली हो गया है। एंड इसी तरह से साइंस के सारे चैप्टर हमें प्रिपेयर करने हैं, मैथ्स के करने हैं, हिस्ट्री के करने हैं, ज्योग्राफी के करने हैं, ठीक है। तो ये प्रोग्रेस चार्ट्स भी मैं आपको दे दूंगा। And let's talk about the surprise, the most important thing. भाई और बहनों, आपके लिए एक स्मार्ट पीडीएफ बनाया गया है। इस स्मार्ट पीडीएफ में इसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, इसको डाउनलोड कर लेना, सेव कर लेना, अपने पास रखना, व्हाट्सएप पे शेयर करना, जो करना है करना। स्मार्ट पीडीएफ में आपके सारे दुख, आपके सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। सारे चैप्टर लिखे हुए हैं, कोई भी चैप्टर का वीडियो देखना है क्लिक करो, आपके टच स्क्रीन फोन पे क्लिक हो जाएगा, तो आपको उस चैप्टर के सारे वीडियोस एक साथ दिखाई देंगे। चलो मेरे को मेटलर्जी देखना, मेटलर्जी पे क्लिक किया, मेटलर्जी का पूरा प्लेलिस्ट एक साथ ओपन हो गया, ठीक है। तो ये हो गई हमारी स्मार्ट पीडीएफ। साइंस टू के भी चैप्टर है, सेल बायोलॉजी पढ़ना है, क्लिक करेंगे, सेल बायोलॉजी खुल जाएगा, ठीक है। अच्छा, वीडियो लेक्चर्स के अलावा हैंड रिटन नोट्स की भी आपको यहाँ पे मैंने लिंक दी हुई है। जितने भी हैंड रिटन नोट्स अपलोड होंगे, अभी तक तीन चैप्टर के हुए हैं, चार पाँच छः धीरे धीरे करके अपलोड होते जाएंगे, वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। साइंस वन में जाओगे तो you will get two chapters, gravitation and periodic, and science two की बात करेंगे तो हेरिडिटी आ गया, लाइफ प्रोसेस कल तक आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गए मेरे hand written notes. Important diagrams की जो मैंने अभी आपको पीडीएफ की बात की, वो इंपॉर्टेंट डायग्राम की पीडीएफ आपको यहाँ पर पूरी मिल जाएगी, बराबर है। You can download it directly from the smart PDF. फिर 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 नीचे चलते हैं तो फ्लैश कार्ड्स पे क्लिक करेंगे तो सारे फ्लैश कार्ड जितने भी अवेलेबल है वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। Then you have the PYQs, previous year question papers. इस साल के भी सारे क्वेश्चन पेपर्स उसमें मैंने अपडेट कर दिए हैं। मराठी मीडियम का, इंग्लिश मीडियम का दोनों अपलोडेड है, देख सकते हो। क्वेश्चन बैंक्स जो मैंने अब तक दिए हैं वो सारी यहाँ पर है। एंड आपका प्रोग्रेस चार्ट्स जो मैंने अभी आपको दिखाया वो भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो आज के दिन का सबसे important PDF is this, which has everything. आपके वीडियो लेक्चर्स, आपके नोट्स, नोट्स में भी मैंने सेपरेट वीडियो बना के आपको मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि उसके अंदर आपको क्या-क्या मिलने वाला है। तो आपके नोट्स हो गए, पीवाईक्यूज हो गए, क्वेश्चन बैंक हो गए, डायग्राम्स हो गए। And I hope this will be helpful. जितना हो सके इसको शेयर करना, जिस जिसको ज़रूरत है देते जाओ। Let them study, let them prepare. Not everybody goes to class, बहुत बच्चे घर पे खुद से पढ़ाई करने की कोशिश करते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो share this as much as possible. And video अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना।
बोलने के लिए बहुत कुछ था एंड यूजुअली मैं क्या करता हूँ, when I make a video ना, थोड़ा सा रिहर्सल करता हूँ, रिहर्सल करने के बाद बनाता हूँ। आज का वीडियो में there was no rehearsal, this is pure extempore speech. कहीं पे फंबल हुआ है, कहीं पे कुछ अटक गया हूँ तो माफ़ करना, ठीक है। उतना क्लीन वीडियो नहीं होगा, but I have tried my best to explain everything. Thank you so much for watching and आपका कोई फीडबैक है तो let me know in the comments. चलो, चीयर्स।